कहते हैं दोस्ती वही जो समय पर काम आए अब भारत के एक और दोस्त जापान ने वो कर दिखाया है जो अब तक किसी देश ने नहीं दिखाया था हाला कि जगवक जितनी भी मदद अंतराष्टी अस्तर पर भारत को मिली है वो हर एक मदद काबिले तारीफ है क्योंकि हर कोई देश अपने आप में महामारी से जूज रहा है किसी न किसी फेज में है जैसे रूस की बात करें तो दूसरी या तीसरी लहर चल रही है हलाकि रूस की मीडिया इन खबरों को बहुत जादा बाहर नहीं आने देती है लेकिन ऐसा कहा जारा है कि खुद रूस भी इस महामारी से इस वक्त जूज रहा है बात अमेरिका के करें तो अमेरिका में भी माहोल अभी सांत नहीं हुआ ह ऐसे में इन देशों से जो भी मदद मिल रही है वो बहुत ही अच्छी है अमेरिका हो, फ्रांस हो, इसराइल हो या फिर रूस हो अपनी तरह से हर कोई मदद कर रहा है तो वहीं जापान आगे आते हुए अब बड़ा एलान कर रहा है जापान ने कहा है कि वह 300 oxygen generators और 300 ventilators भारत भेज रहा है 300 oxygen generators एक बहुत बड़ी संख्या है गुरुर को भारत के विदेश सचीव हर्स स्रिंगला ने इस वात की पुष्टी करी और उन्होंने ये कहा कि भारत का नजदी की पार्टनर है जापान और जापान ने अब ये निर्ने लिया है कि वह सारी चीजों के साथ भारत को बड़ी संख्या में generators और ventilators देगा देखो आप generators मितलने का मतलब हो गया कि oxygen की लगबग factory मिल रही है जहां फ्रांस ने 8 generator भेजे थे तो अब जापान 300 भेज रहा है इसके अलावे भारत ने 40,000 oxygen generators के लिए order भी दिया हुआ है बिदेशी कमपनियों को पर इस वक्त जिस तरह से महामारी फैली है वैसे तो कहा ये जा रहा है कि ये भयावह रूप इसी हपते तक देखने को मिलेगा और उसके बाद धीरे धीरे केसिस कम होने लगेंगे और जून जुलाई तक सारा मामला सांथ हो जाएगा पर ये जो अभी का समय है ये बहुत महतपूर्ण है और इस महतपूर्ण समय में कौन सी मदद कहां से पहुँच रही है वो बहुत माइने करती है जापान के ये 300 oxygen generators इस वक्त उन रोगीों के लिए बरदान होंगे जो कि oxygen के बगएर बेहाल हो रहे हैं वैसे आपको बता दें जापान भारत की मदद सिर्फ इसी चीज में नहीं कर रहा है जापान भारत की निग्वानी भी कर रहा है और इसके लिए जापान और भारत एक ऐसे परजेक्ट पर काम कर रहे हैं जिस परजेक्ट पर काम करने की सोचना किसी और देश के बसकी बात नहीं है क्योंकि इस इलाके में भारत ने कभी किसी विदेशी सक्ति विदेशी कंपनी को घुशने ही नहीं दिया लेकिन जापान वो पहला देस है जिसके साथ मिलकर भारत इस inbox में काम कर रहा है और वो इलाका है अंडमान निकोबार का इलाका वैसे तो कहा ये जाता है कि जापान ने यहां एक बड़ी निवेस करी है और वो निवेस उर्जा के लिए की है लेकिन अंदर खाने ये बात दुनिया की जियो पॉलिटिक्स भी जानती है और मीडिया भी जानती है कि जापान और भारत इस छेत्र में चीन के नाकों में दम कर करने की योजना तयार कर रहे हैं चुकि अंडमान निकोबार का यह इलाका भारत के लिए आप समझ लीजे डेड़ सो से दो सो एरक्राफ्ट केरियर का काम करता है तो वहीं इस इलाके से मलक्का स्ट्रेट को घिरना बेहद आसान है और अगर चीन भारत के साथ उलजने की कोश इस रननीतिक छेत्र में अपनी मोर्चेवन दी वैसे आपको बता दे इस क्रम में अब अमेरिका ने भी एक बड़ा निर्ने ले लिया है दरसल भारत और अमेरिका की बीच चीन के खिलाफ रननीतिक साजेदारी होनी बेहर ज़रूरी है यह चीज अमेरिका भी समझता है और अमेरिका में इस चीज को रोक दिया गया था वैसे भारत के पास पहले से आठ पी एटाई एरक्राफ्ट हैं जो कि जनवरी 2009 में खरीदे गए थे उसके बाद 2016 में भी एक चार एरक्राफ्ट खरीदे गए थे दको इसको खरीदने का बड़ा मकसद ये था कि भारत समुद्र चेतर में अपनी सुरच्चा चाहता था पीएटाई निगरानी भी करती है और साथी साथ सब्मरीन कीलर भी कही जाती है समुद्री चेतर में इससे अच्छा सर्विलांस के लिए एरक्राफ्ट मिलना बहुत मुस्किल है यही वजह हैं कि भारत और बीच है पीएटाई को ख इसे एलाव कर दिया है यानि कि अब भारत को PTI के 6 और बिमान मिल सकते हैं पर प्रशन ये उठता है कि आखिर बाइडन ने अचानक से ऐसा निर्णे क्यों लिया तो आप जाने दरसल जिस तरीके से रूस बढ़ चरकर भारत की मदद कर रहा है विदेश नीती भी बदल रही ह ऐसे में अब अमेरिका जो अमेरिका फास्ट की नीती दोहरा रहा था अब वो हर काम करने को तयार है जिस से भारत अमेरिका को छोड़े नहीं और अमेरिका भारत की मदद से चीन को काउंटर कर सके अब जो नोटिफिकेशन जारी करी गई है उसमें ये कहा गया है कि हमारे विदेश नीती और राष्टिय सुरच्छा के लिए ये बेहत जरूरी है कि भारत और अमेरिका की स्ट्रेटजिक रिलेसंसीप और भी ज्यादा अच्छी हो और ये हमारा डिफेंसीव पार्टनर बने जिसकी वजह से हमें भारत को वो हतियार दे देने चाहिए जिसकी उसे इ जनता कर रही है उसे देखते हुए यूरोपिय यूनियन अब कड़े फैसले ले रहा है फ्रांस के उपर और ऐसे फैसले जो सीधे कहर बरसाने वाले हैं दरसल यूरोपिय यूनियन की पार्लियमेंट में एक बिल पास हुआ है जिस बिल के अंतरगत पाकिस्तान से अब जी जी एसपी प्लस सुविधा होनी की वज़े से पाकिस्तान को यूरोपिय यूनियन के देशों में कम टैक्स भरना पड़ता था जिसकी वज़े से उनके समान सस्ते हुआ करते थे अब जो समान मार्केट में सस्ता होगा और सेम क्वाइलिटी का होगा वो ज्यादा बिकेगा यही वज़े है कि पाकिस्तान का एक ठीक ठाक बैपार यूरोपिय यूनियन के साथ चलता था। हो रही है अगर यह चीनी जाती है तो पाकिस्तान के लिए एक बड़े जटके से कम नहीं है वैसे पाकिस्तान को ऐसा जटका मिलना बेहत जरूरी था। इसके लिए भी ठीकरा फोड़ रहा है भारत के ऊपर कि भारत की वज़े से भारत और फ्रांस ने मिलकर यूरोपिय यूनियन पर यह दवाब बनाया है कि वह जी एसपी को खत्म कर दे ताकि पाकिस्तान के लिए एक बड़ी मुसीवत खड़ी हो जाए। कि यह गड़ा उसने खुद खोदा है जिसमें वह खूद रहा है वैसे आपको क्या लगता है पाकिस्तान के ऊपर यह नीन लेकर यूरोप सही कर रहा है या गलत कमेंट कर अपनी राई जरूर बताएं जल मिलते हैं अंगले वीडियो में नई खबर के साथ।